हेलो फ्रेंड्स, Sanju Ki Healthy Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं बच्चों की फेवरेट डोनट्स की रेसिपी शेयर करने आई हूँ। बच्चे इसे खाकर बहुत खुश हो जाते हैं और मम्मी की बहुत ज़्यादा तारीफ़ करते हैं। अब बड़े भी इसे खा के ज़्यादा ही खुश हो जाते हैं, उनका भी हाथ कंट्रोल ही नहीं हो पाता दूसरा पीस लेने के लिए। मेरे इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसके लिए हमें चाहिए एक कटोरी मैदा, आधी कटोरी गर्म दूध, इतना ही गर्म हो जिसमें हमारा उंगली आराम से बर्दाश्त कर ले, सुसुम टाइप का होना चाहिए और इसमें ज़्यादा दूध की ज़रूरत नहीं पड़ती। आइसिंग शुगर दो चम्मच भर के चाहिए और नमक चुटकी भर। ऐसे मैं ड्राई ईस्ट से बनाना बता रही हूँ। सबसे पहले छोटे से बाउल में मैं चार से पाँच चम्मच बढ़िया से दूध डाल दूँगी और इसमें एक चुटकी नमक डाल दूँगी और ड्राई ईस्ट डाल दूँगी। मैं यहाँ एक चम्मच भर के डाल रही हूँ। और आपके पास अगर ड्राई ईस्ट नहीं है ना तो कोई टेंशन की बात नहीं है। आप क्या कीजिए, मैदा में आधा चम्मच बेकिंग पाउडर, आधा चम्मच बेकिंग सोडा डाल दीजिए और नमक एक चुटकी डाल दीजिए। अब देखिए इस लिक्विड में मैं आइसिंग शुगर डाल रही हूँ एक चम्मच और इसे अच्छे से मिला दूँगी। हाँ, मैं बता रही थी मैं बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर वाला, तो एक चुटकी अपना नमक भी डाल दिया और एक चम्मच भर के घी डाल दीजिए और क्रम्बल कर लीजिए और पाँच छः चम्मच दही से इसका डो तैयार कर लीजिए। अब मैं ईस्ट को इस तरह पाँच मिनट के लिए ढक के अलग से गर्म जगह पे रख दी थी। अब गर्म जगह में रखने के बाद फिर पाँच मिनट के बाद मैं इसे निकाल के दिखा रही हूँ कितना अच्छा से खमीर हो गया है ये। अब इसका डो तैयार करना है हमें। इस तरह से एक बड़े से बाउल में मैं मैदा लूँगी। अगर आप बेकिंग पाउडर वाला बना रही हैं तो आधा चम्मच बेकिंग पाउडर, आधा चम्मच बेकिंग सोडा, एक चुटकी नमक और घी डाल दीजिएगा एक चम्मच और दो चम्मच भर के आइसिंग शुगर डाल दीजिएगा और क्रम्बल कर लीजिएगा बढ़िया से और दही से गूँथिएगा। मैं देखिए यहाँ पर आइसिंग शुगर भी डाल दी जो मेरा बचा हुआ था। इस सबको मिला के मैं अच्छा से क्रम्बल टाइप कर लूँगी। इस तरह से अब क्रम्बल हो जाए तो मैं इसमें ईस्ट जो मेरा ईस्ट का लिक्विड है ना, उसे मैं थोड़ा-थोड़ा डालकर इसको, इसका आटा तैयार करूँगी। इसका देखिए इस तरह से आप थोड़ा-थोड़ा करके मैं इसको डाल दूँगी। ये पूरे लगने के बाद अगर दूध की ज़रूरत पड़ी तो मैं थोड़ा सा दूध डालूँगी, पर अब मुझे दूध की ज़रूरत नहीं पड़ी इसमें। बहुत अच्छा से डो तैयार हो गया है मेरा। इसका डो ऐसा होना चाहिए जो ज़्यादा गीला ना हो और ना ही ज़्यादा ढीला हो, बीच का होना चाहिए ताकि हमारे बेलन से अच्छे से बेला जाए। इस तरह का होना चाहिए। इसको पाँच से दस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख दूँगी। पाँच मिनट के बाद मैं, पाँच दस मिनट के बाद मैं इसका डो निकालूंगी और इसको हाथ से अच्छे से मैं मसल दूंगी, बढ़िया से चिकना कर दूंगी देखिए, और थोड़ी फाइटिंग भी कर लूँगी फर्श में रख के इसके साथ इस तरह से। तो क्या है, बहुत अच्छा बनेगा ये आपका। देखिए मैंने इसको कितना अच्छा से कर दिया, फाइटिंग इसके साथ हो गई। अब इसे गोल गोल कर लूँगी इस तरह से और इसको कट करने के लिए मैं गिलास का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब बीच के, के कट के लिए, गोले के लिए मैं डेटॉल का ढक्कन यूज़ कर रही हूँ। अब मैदा लूँगी, फर्श पे डस्ट करूँगी और इस डो को अच्छा से कोट कर लूँगी मैदा में, चारों तरफ से अच्छा से हो जाए सब तरफ से। तो इसका क्या है ना, हमें मोटी सी रोटी तैयार करनी है, इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। पतला बनाएंगे ना तो वो डोनट्स का मज़ा नहीं आएगा, इस चीज़ का आप ध्यान, ध्यान बार बार रखिएगा। इसकी हमें बस मोटी रोटी तैयार करनी है, बहुत अच्छा लगता है मोटा थोड़ा सा। और देखिए मेरा ये ज़्यादा डो गीला नहीं था और ना ही ज़्यादा हार्ड, कितना अच्छा से बढ़िया से सरक रही है, चिपक भी नहीं रही है, लिप लिपी गीली सी नहीं हो रही। देखिए इतना मोटा हमें चाहिए, इस तरह से, इस तरह से भी दिखा रही हूँ। देखिए कितना अच्छा मोटा, इतना ही मोटा हमें चाहिए क्योंकि थोड़ा परमानेंट होगी ना तो और फूलेगी। अब गिलास की सहायता से इसका हम, इसे हम कट कर लेंगे। बढ़िया से कटिंग कर ली मैं इस तरह से, बहुत अच्छे से कट हो जाती है। बाकी टुकड़े को भी इसी तरह से मिला के मैं कट कर लूँगी बाद में। अब डेटॉल का ढक्कन रखूँगी बीच सेंटर में और उसे भी प्रेशर दे के बढ़िया सा गोल सा कट कर लूँगी। देखिए इसमें क्या कोई कटर की ज़रूरत नहीं पड़ती, बहुत आसानी से बन जाती है। देखिए अभी कितना अच्छा उठाने पे भी क्या है, इसका साइज ख़राब नहीं हो रहा है। अब मैं बटर पेपर पे थोड़ा डस्ट कर दी हूँ मैदा को और उस पर रख रही हूँ। ये देखिए कितना अच्छा से बन रहा है, इसका शेप ख़राब नहीं हो रहा है। इस तरह से आप, मैं बटर पेपर पे इसको रख दी हूँ और इसको क्या ना एक से डेढ़ घंटा के लिए मैं गरम जगह पे ढक के रख दूँगी। थोड़ा सा ये हल्का सा फूल जाएगी। एक डेढ़ घंटा के बाद मैं इसे निकाल ली हूँ। और तेल क्या है ना, मीडियम हीट पे गर्म रहना चाहिए। और जब आप डोनट्स को डालें तो आंच को बिल्कुल लो पे छोड़ दीजिए। इसको क्या है, कम आंच में पकेगी ना तो बहुत अच्छा पकेगी। इसको बार बार आप नहीं पलटिएगा, जब एक बार कलर अच्छा से आ जाए तभी इसे पलटिएगा। इस चीज़ का आप ध्यान ज़रूर रखिएगा। और इसमें देखिए इसको कम आंच में ही पकने दीजिएगा। कम आंच में बहुत अंदर तक अच्छी से पकती है। अब इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा लगता है और कलर बहुत अच्छा आता है। देखिए मैंने इसे पलट लिया है। अब इसको मैं, ये फ्राई हो गई है मेरी, अब इसे मैं निकाल लूँगी। इसको मैं इस तरह से देखिए निकाल देती हूँ। कितना अच्छा से फ्राई हुआ है और कलर भी कितना अच्छा आया है। अब इसको क्या है ना, वाइट कंपाउंड चॉकलेट जो आती है ना हमारी, उसको मैं मेल्ट कर ली हूँ और ग्रीन कलर डाल दी हूँ। उसमें अपने पसंद का कलर डालिए या डार्क कंपाउंड चॉकलेट से बनाइए। और केक डेकोरेशन के लिए जो भी आती है ना बॉल वगैरह जो पसंद है आपको वो सब डाल के इसमें इस्तेमाल कीजिए। अगर आपको मेरे डोनट्स की रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट्स कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दे ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले आपको। Thank you.